अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. आज मैं बनाऊंगी आलू और मटर का पुलाव। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। सबसे पहले एक देगची में आधा कप ऑयल डालेंगे। अब इसमें तीन बड़ी प्याज डालेंगे स्लाइस की हुई, और अगर आपके पास मीडियम साइज़ की प्याज है तो पाँच डाल दें। प्याज डालने के बाद अब मैं इसको फ्राई कर दूंगी जब तक कि ये अच्छे से ब्राउन हो जाए। प्याज ब्राउन हो चुकी है। अब इसमें साबुत गरम मसाला डाल देंगे। गरम मसाले में मैंने लिया है एक टीस्पून काली मिर्चें, पाँच से छः लौंग और एक बड़ी इलायची डाल दें। अब एक दालचीनी डाल देंगे। दालचीनी के मैंने छोटे छोटे पीसेस कर लिए थे। एक टीस्पून साबुत ज़ीरा डालकर इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। मिक्स करने के बाद इसमें पाँच टमाटर डालेंगे। टमाटरों का मैंने छिलका उतार के स्लाइसेस कर दिए थे। अब इसमें डेढ़ कप मटर डाल देंगे। एक कप पानी डालेंगे। नमक डालेंगे हस्ब ज़ायका। अब इसमें दो टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर डालेंगे। अगर आप ज़्यादा मिर्चें पसंद करते हैं तो तीन टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर डाल दें। हाफ़ टी स्पून गरम मसाले का पाउडर डालेंगे। हाफ़ टी स्पून हल्दी का पाउडर डालेंगे और इसको मिक्स करके 10 मिनट तक पकाएंगे या जब तक कि टमाटर अच्छे से गल जाए। टमाटर गल गए हैं। अब इसको थोड़ा सा मैश कर लेंगे और मैश करने के बाद मैं इसमें आलू डाल दूंगी। मैंने पांच मीडियम साइज़ के आलू लिए थे और इनको चार हिस्सों में काट दिया था। और अगर आपके पास बड़ी साइज़ के आलू हो तो आप दो या तीन ही डालें। आलू डालने के बाद अब मैं इसमें तीन हरी मिर्चें डालूंगी। हरी मिर्चों को मैंने लंबाई में काट दिया था। अब इसमें दो कप और पानी डाल के मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे जब तक कि आलू और मटर गल जाए।
आलू और मटर का सालन तैयार है। अब इसमें ऊपर से हरा धनिया डाल देंगे। यहाँ पे मैंने एक किलो चावल लिए हैं। चावलों को मैंने एक मिनट बॉईल कर लिया था। अब इसमें सालन डालकर इसको मिक्स करेंगे। और यहाँ पे मैंने दो कप पानी डाल दिया था चावलों के साथ। और अगर आप ये नहीं करना चाहते तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। और इसकी जगह अगर आप चाहें तो सालन में दो कप पानी डाल के बॉईल आने दें और 15 से 20 मिनट तक भिगोए हुए चावल डाल दें। चावलों को थोड़ी देर तक पका लेंगे। इस स्टेज पे नमक ज़रूर चख लीजिएगा, अगर कम लगे तो और डाल दें। अब इसमें मैं हरा धनिया और पुदीना ऐड करूँगी। और अगर आप चाहें तो नींबू के स्लाइसेस और हरी मिर्च भी काट के डाल सकते हैं। अब मैं इसको 10 से 15 मिनट तक दम पे रख दूँगी। 10 से 15 मिनट दम लगाने के बाद पुलाव रेडी है और अब मैं इसको डिश आउट कर लूँगी। इस पुलाव को खाने का असली मज़ा तो गाजर के अचार के साथ ही आता है, लेकिन वो डला हुआ नहीं था तो मैंने रायते और सलाद के साथ ही सर्व कर दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। और अगर आप मेहंदी में इंटरेस्टेड हैं तो मेरे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।